जैसे हम आजकल देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन के असर को देखते हुए सैनिटाइज़र और हाइजीनिक जो हमारे हैं, जैसे डिटॉल मतलब साफ सोप वगैरह हो गए, लिक्विड सोप वगैरह हो गए और हाइजीनिक जैसे सैनिटाइज़र वगैरह जिन्हें सैनिटाइज़र और हैंड वॉश में ये अंतर कि जहाँ पर पानी की की, की ज़रूरत नहीं पड़ती वहाँ पर सैनिटाइज़र का इस्तेमाल किया जाता है और जहाँ पर पानी आपको उपलब्ध है वहाँ पर आप हैंड वॉश का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आजकल जो सैनिटाइज अचानक कोविड नाइन्टीन की वजह से सैनिटाइज़र की मांग मार्केट में बढ़ गई थी। तो आप यहाँ पर एक डिटेल मैं आपको बताऊंगा कि 60 परसेंट अल्कोहल वाले सैनिटाइज़र ही असरदार होते हैं, क्योंकि अधिकतर आजकल सैनिटाइज़र की मांग को देखते हुए मार्केट में लोकल सैनिटाइज़र की मांग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो स्वास्थ्य विभाग ने ये कहा हुआ है कि कोरोना के संक्रमण को देखते हुए सैनिटाइज़र की मांग बढ़ गई है। वहीं इसे लोग, कई लोग ये बोल रहे हैं कि आयुर्वेदिक सैनिटाइज़र भी ठीक है क्योंकि वो सुगंधित देता है, ठीक है। लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने ये साफ कर दिया कि कोरोना जैसे प्राणघातक वायरस को रोकथाम के लिए अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र का ही इस्तेमाल किया जाए, जिसमें कि 60 प्रतिशत अल्कोहल का होना ज़रूरी है, ठीक है। लेकिन कई लोग ये बोलते हैं फिर जब 60 परसेंट अल्कोहल अल्कोहल ही होना है तो फिर क्यों ना अल्कोहल से ही हाथ धो ली जाए, लेकिन ये भी नहीं करना है क्योंकि 60 और 40 का रेशियो में बहुत अंतर होता है। जहाँ के आप जहाँ तक कई लोगों ने कहा है कि शराब से हाथ धोना समझदारी नहीं है। ये भी कहा गया कि हाल में सोशल मीडिया में कई ऐसे वीडियोज आ रहे थे जिसमें लोग बता रहे थे कि शराब से हाथ धोना, लेकिन ऐसा नहीं है। केवल उन्हीं सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें जिसमें 60 परसेंट अल्कोहल और 40 परसेंट अदर केमिकल मिला हो। इसमें साफ लिखा है कि जबकि विशेषज्ञों के अनुसार शराब में अल्कोहल की मात्रा चालीस प्रतिशत के आसपास होती है, यह मात्रा इस तरह के वायरस को नष्ट करने के लिए प्रभावी नहीं होती। इसके लिए एब्सोल्यूट या शुद्ध अल्कोहल जरूरी होता है। वायरस पर अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर ज़्यादा प्रभावी होते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा है कि अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर के प्रयोग की ही सिफारिश दी गई है कि न्यूनतम आइसोप्रोपिल अल्कोहल की मात्रा उसमें साठ परसेंट होनी चाहिए, जबकि निन्यानवे प्रतिशत तक आइसोप्रोपिल अल्कोहल वाले सैनिटाइजर का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। जैसे डॉक्टर यहाँ पर राजेंद्र डोभाल ने कहा है कि हर कोई घर में पर सैनिटाइजर नहीं बना सकता है। सैनिटाइजर बनाने के लिए सरकार से परमिट लेनी पड़ती है। आबकारी विभाग के लाइसेंस या सक्षम अधिकारी की संतुष्टि पर ही शुद्ध या प्रसिद्ध अल्कोहल मिलता है। सैनिटाइजर में डब्ल्यू एच ओ के मापदंड के अनुसार अल्कोहल की मात्रा होनी चाहिए। तो इसीलिए आप सावधानी बरतिएगा जब भी आप सैनिटाइजर का यूज यूज करें। आप जब भी मार्केट से सैनिटाइजर लें, मेडिकल स्टोर से सैनिटाइजर लें, तो उसमें ये उसके स्पेसिफिकेशन देख लें कि कितने प्रतिशत उसमें अल्कोहल मिला हुआ है, कितना नहीं मिला है। तो हैश टैग स्टे एट होम, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।